हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि अगर आपका भी लावा का फ़ोन है और उसमें कीपैड में आपका माइक शो नहीं हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में माइक शो नहीं हो रहा है, तो इसमें आपको बताने वाला हूँ कि इस माइक को कैसे शो कर सकते हैं, यानी कि इनेबल कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस वीडियो के आगे मैं बताऊँ कुछ, तो आगे बढ़ने से पहले चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग आपको जितने भी लावा का फ़ोन होता है या मोटोरोला का या फिर बड़े-बड़े ब्रांड होते हैं अच्छे-अच्छे, जो एंड्रॉयड वन पे रन करता है, उनका सभी का स्टाइल ऐसे ही होता है और आपको दिक्कत नहीं होगी, आसानी से कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम। सबसे नीचे जाएंगे तो आपको चाहे तो आप पैनासोनिक का फ़ोन है या फिर कूलपैड का फ़ोन है या फिर लावा हो गया, या फिर लावा का तो ऑलरेडी यूज़ कर ही रहा हूँ, इन सब में एक ऐसा ही होता है। तो आपको इस पर क्लिक करना है सिस्टम पे। सिस्टम पे जाने के बाद आपको यहाँ पे जेस्चर्स दिखेगा और यहाँ पे एडवांस दिखेगा। तो आपको इनपुट लैंग्वेज पे क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे लैंग्वेज इनपुट दिख रहा है, इस पर क्लिक किया मैंने। क्लिक करने के बाद वर्चुअल कीबोर्ड दिखेगा, ये सेकंड नंबर पे आपको दिखेगा, तो मैं इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जीबोर्ड और यहाँ पे वॉइस टाइपिंग दिखेगा, तो आपको जीबोर्ड पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही वॉइस टाइपिंग आपको यहाँ पे दिख जाएगा, तो आपको इस पे आना है और यहाँ से सिंपली इसको ऑन कर देना है। सारा जो समस्या का जड़ है वो यही है और इसको ऑन कर देंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए मैं डायरेक्ट होम पेज पे आ जाता हूँ और हम चेक करते हैं कि हमारा कीबोर्ड आया कि नहीं आया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा कीबोर्ड पे माइक है वो आ चुका है। आप इजीली आप यहाँ से कोई भी चीज़ डायल करेंगे वो डायल होगा। ठीक है, लेकिन कई बार क्या होता है कि आपका कीबोर्ड काम नहीं करता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्राई अगेन या फिर कुछ भी लिखा हुआ आ रहा है, तो आप इसको भी फिक्स कर सकते हैं। ये जनरली कब करना पड़ता है, जब आपका कीबोर्ड हैंग हो रहा है, जैसे मोबाइल हैंग होता है, यानी कि कुछ भी टाइप कर रहे हैं कुछ और टाइप हो जा रहा है और लिख कुछ और रहे हैं कुछ और लिखा जा रहा है, तो वो क्या होता है कि इसके सिस्टम को पता नहीं चल पाता है कि आप क्या कहना चाहते हैं। तो चलिए मैं बताता हूँ इसको कैसे फिक्स कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, शुरू से बता देता हूँ। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद नोटिफिकेशन, ऐप्स नोटिफिकेशन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे सी ऑल ऐप्स दिखेगा, जितने भी ऐप्स होगा उसका होगा थर्टी नाइन लिखा हुआ ऐप्स, तो मैं ऐप्स पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे जीबोर्ड को फाइंड करना है, यानी कि ढूंढना है। तो आप देख सकते हैं ये रहा जीबोर्ड। जीबोर्ड पे मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलता है। एडवांस पे जाएंगे तो और भी फीचर्स देखने को मिलेगा, बट मैं आगे फीचर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अभी स्पेसिफिक एक टॉपिक पे बात कर रहा हूँ। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, स्टोरेज पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्लियर डेटा कर देना है। जैसे ही इस पर ओके पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बैक कर देना है बीच वाला दबा के। अब मैं यहाँ पे कोई भी चीज़ सर्च करता हूँ तो आपका नया कीबोर्ड ओपन हो जाएगा और आप देख सकते हैं ये चेंज हो गया सब कुछ और ये अच्छे से वर्क करेगा, जो भी सर्च करेंगे वो सर्च होगा। तो आई होप कि ये जानकारी अच्छा लगा है। कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ऐसा ही मैं प्रॉब्लम से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मेक श्योर कि आपने कर ही लिया होगा सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।